मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम है rizwan bhatti। एक मरतबा फिर हाजिर हूँ अपने प्रोग्राम के साथ और कंदील की इस सीरीज़ के साथ अंधेरों में कंदील जलाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से ये अंधेरे जो हैं वो छट जाएं और रोशनी की जो किरण है वो नमूदार हो जाए और ये जो नूर अला नूर ज़ात है इसके नूर से मुनव्वर हो जाए और मौत के अंधेरे ज़िंदगी का सवेरा हो। तो शुरू करते हैं अपने प्रोग्राम को और आज का हमारा उन्वान है तुंद मिजाज। जो लोग गुस्से वाले होते हैं, बात सुनने को तैयार नहीं होते, समझाने में मुश्किल होती है, उन पे बात करेंगे। इंसान मुख्तलिफ मिजाज के मालिक होते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ लोग ठंडे मिजाज के होते हैं, आप उन्हें कुछ भी कहें, गाली दें, कुछ भी अलम गलम कुछ भी बोल दें, लेकिन वो कुछ नहीं कहते। वो कहते हैं कि जाओ तुम्हारा भला हो। लेकिन अगर आपने किसी तुंद मिजाज आदमी को छेड़ लिया है तो वो तो आपकी जान को आएगा, आपकी जान छोड़ेगा नहीं जब तक कि आप उससे माफ़ी ना मांग लें। और माफ़ी मांगने के बावजूद भी वो इंसान आपकी जान नहीं छोड़ता, आग बबूला हो जाता है। आप कुछ कह के तो देखें। तो आज हम बात कर रहे हैं इन लोगों के ऊपर कि ये लोग अगर ऐसे हैं तो इनको ठीक कैसे किया जा सकता है, ना कि उन जैसा बना जा सकता है। तो हम कोशिश करेंगे तुंद मिजाज लोग हैं उनसे गाली से बात ना करें, प्यार से बात करें। लेकिन अगर उनको गाली देंगे तो वो हमें काट डालने को दौड़ते हैं, काटने को दौड़ते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे वो हर वक्त चूल्हे के पास बैठे हुए हैं, शोर मचाना शुरू कर देते हैं, बात बात पर गुस्सा करते हैं, बात बात पर नाराज़गी करते हैं। तुंद मिजाज लोग वो हैं जिन्हें खुश करना किसी के बस में है ही नहीं। अगर आप गलती ना भी करें तो भी वो आपसे नाराज़ ही होंगे, समझ में नहीं आता। लेकिन अगर आप अच्छा काम भी किया हो तब भी उनको अच्छा नहीं लगता, तब भी उसमें से वो कीड़े निकालेंगे या बुराई करेंगे। हर बात में कीड़े निकालने का उनका काम है। और किसी की अच्छी खासी बात को समझने के बजाय तो उनको ऐसे लगता है कि जैसे उनको लठ मार दी गई, तो बहुत परेशानी होती है। बस यूँ समझ लें कि वो पेट्रोल है जिन्हें ज़रा सा दिया सलाई दिखाएं तो वो भड़क जाते हैं और ऐसे होते हैं कि हर वक्त उनका टेम्परेचर जो है वो बढ़ा हुआ रहता है। ज़रा सी बात आपने कही नहीं तो उनको आग लग जाती है, फ़ौरन भड़क उठते हैं और ज़मीन आसमान एक कर देते हैं। तौबा तौबा, क्या मिजाज होता है उनका। ऐसे लोगों का मिजाज बिल्कुल आग बबूले की तरह होता है, जलता हुआ कोयले के अंगारे की तरह। जब ऐसे लोगों के बारे में सोचते हैं तो ख्याल आता है कि अगर इस अंगारे को ज़िंदा रखना है तो आप इसके साथ क्या करेंगे, अगर इस अंगारे को कोयले में बदलना है तो आपने क्या करना है। दहकता हुआ अंगारा है वो, अगर आप इसमें फूंक मारें तो वो ज़्यादा भड़केगा। जितनी ज़्यादा इसको हवा देंगे वो उतना ज़्यादा अंगारा जो है वो बढ़ता है, क्योंकि उसको ऑक्सीजन मिल रही होती है। तो अंगारे को बुझाने का तरीका ये नहीं है कि आप उस पर फूंक मारें। जितनी ज़्यादा फूंक मारेंगे, जितनी ज़्यादा उसको हवा देंगे, वो उतना ज़्यादा बढ़ेगा। बाज़ औक़ात लोग ये सोचते हैं कि एक आदमी तुंद मिजाज है तो उसकी बात तो समझ में आती नहीं है, तो वो उतना ही अकड़ के बात करता है, तो उससे उतना ही ज़्यादा अकड़ के बात की जाए तो वो खुद ट्रैक पे आ जाएगा।
लेकिन ये गलत है। हम ये कहते हैं कि ईंट का जवाब हमने पत्थर से देना है, तब तक उसको समझ नहीं आता। वो जितना सख्त है हमें उससे भी डबल सख्त होके उससे बात करनी है, तब उसकी बात अकल में आएगी। हम उसका बाप बन के दिखाएंगे, वो ज़रा बोले तो सही, ज़ोर से बोल के दिखाएंगे, और आप इस तरह अंगारे को और भड़काएंगे, वो और भड़केगा और शोर करेगा। अंगारे को कोयले में बदलने के दो तरीके हैं। एक तो ये है कि आप उस पर पानी डाल दें, वो ठंडा हो जाएगा, या उसके ऊपर कोई चीज़ रख दें तो उसको जब तक उसको हवा नहीं मिलेगी वो और भड़केगा नहीं, तो वो दहकना बंद हो जाएगा, क्योंकि उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। क्योंकि अंगारा उस वक्त जलता है जब उसको ऑक्सीजन मिलती है, हवा मिलती है। ऑक्सीजन हासिल होती है तो वो ज़्यादा दहकता है। अगर उसको वो ऑक्सीजन या हवा नहीं मिलेगी तो वो नहीं दहकेगा, वो वहीं पे बुझ जाएगा, बंद हो जाएगा। लेकिन हम ऐसे लोग हैं कि हम कहते हैं कि नहीं, उसने ऐसे किया है तो हम उसको और भड़काते हैं, उसको प्रोवोक करते हैं कि वो और शोर करे, लेकिन हम ऐसा नहीं करना चाहिए। जब आग लगी होती है तो आग को बुझाने का एक तरीका तो ये होता है कि आप उसके ऊपर गीला कंबल डाल दें। लोग ये कहते हैं कि आग लग गई है तो गीला कंबल डाल दो तो आग बुझ जाएगी, क्योंकि ऑक्सीजन नहीं मिलती। तो अगर उसको ऑक्सीजन मिलेगी तो वो और भड़केगा। जब उसके ऊपर गीला कंबल या कुछ डाल देंगे तो उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। गीला कंबल डाल देने से आग बुझ जाएगी, अंगारा जो है वो बुझ जाएगा। लेकिन अगर एक आदमी जो तुंद मिजाज है, अगर उसके ऊपर गीला कंबल या पानी डाल दें तो क्या होगा? वो तो और भड़केगा। तो हमें ठंडे कंबल की तरह, गीले कंबल की तरह उसको ढांप लेना है ताकि जो उसका गुस्सा है वो ख़त्म हो जाए, ना कि उसको और भड़काना है, उसके गुस्से को कम करना है हमने। यानी उस तुंद मिजाज आदमी को ठंडा रखने की ज़रूरत है। सब्र व तहम्मुल का दामन हम ना छोड़ें। लेकिन आप सब्र व तहम्मुल का दामन नहीं छोड़ेंगे तो वो आसमान पर जा रहा है। तुंद मिजाज आदमी को कूल डाउन करने का ये तरीका नहीं है कि आप उतने ही ज़्यादा गुस्से में उससे बात करें, बल्कि तुंद मिजाज आदमी का इलाज ठंडा रखना है, सब्र व तहम्मुल का दामन छोड़ना नहीं है। आप सब्र व तहम्मुल का दामन नहीं छोड़ देते तो वो आसमान पर जा रहा है। लेकिन अगर आप ज़मीन पर हैं तो उसके साथ परवाज़ मत करें। वो जल रहा है, उसे ऑक्सीजन मत दें, बल्कि उसे ठंडा कंबल बनकर उसके ऊपर बैठ जाएं, उसको चिमट जाएं ताकि वो खामोश हो जाए। गुस्सा ना करें, उसका असर मत लीजिए, तब उसका गुस्सा कुछ कम हो जाएगा। क्योंकि उसकी वजह यह है कि अगर आप उसको वैसा ही जवाब देंगे तो वो एक अंगारा दो हो जाएंगे, और अगर वो ज़्यादा शोर होगा, ज़्यादा दहकेगा तो वो एक तबाही मचाएगा। पानी डाल दीजिए, वो ठंडा हो जाएगा, नहीं भड़केगा। अगर आप ये काम करते हैं तो जाहिर है कि मज़ीद आग भड़कने के चक्कर में नहीं लगे होंगे। हमारे माशरे में ख़राबी यही है कि अगर चंद एक तुंद मिजाज लोग हैं, लेकिन बाकी लोग उनका मुकाबला करने के लिए उनसे ज़्यादा तुंद मिजाज होने की कोशिश ना करें। ऐसे है कि जैसे आग बुझाने के लिए आप मज़ीद आग लगाते हैं। हमने बुराई का जवाब देने की कोशिश की, तुंद मिजाज का जवाब ठंडे मिजाज से देने की कोशिश ही नहीं की।
अब यह है कि तुंद मिजाज अगर ज़िंदा रह जाए तो फ़र्ज़ करें कि अगर इसी हालत में उसका इंतकाल हो जाए और ख़ुदा उसे ज़िंदा रखना चाहते हैं तो उन तुंद मिजाज लोगों को ज़िंदा रखने के लिए कौन सी जगह होगी? अगर आप उनको ज़िंदा रखना चाहते हैं तो कौन सी जगह पर रखेंगे? आप उनको ठंडी जगह पर रखेंगे तो क्या वो ज़िंदा रहेगी? नहीं, वो मर जाएंगे। आग को ज़िंदा रखने की ज़रूरत है तो उसे तंदूर में रखें, वहाँ पर वो सेहतमंद रहेगा और बहुत अच्छा भी रहेगा। तो अगर ये तुंद मिजाज लोग इस दुनिया से इंतकाल करके चले जाएं और उन्हें ज़िंदा रखना मकसूद होगा तो उन्हें कहाँ रखा जाएगा? जन्नत में जहाँ ठंडी हवा चलती है, या जहन्नुम में जहाँ पहले ही आग जल रही है, क्योंकि उनकी ज़िंदगी का दारोमदार उसी पर है। लेकिन अगर हम उनको तुंद मिजाज को जवाब ही तुंद मिजाजी से देंगे तो हमें यहीं जहन्नुम बना लेंगे। हमसे बड़ा अहमक कौन होगा? ऐसे लोग तो मौजूद हैं। ये कुर्ब क़यामत की एक निशानी भी है कि लोग बात बात पर काटने को दौड़ते हैं और उस वक्त आप देखें कि ये तुंद मिजाजी में इजाफ़ा होता है। आदमी कई दिन का भूखा हो या कम अज़ कम दो तीन वक्त का भूखा हो तो उसके साथ उसको प्यास भी लगी हो, तो उस वक्त देखें उसकी हालत होती क्या है, वो काट खाने को दौड़ता है। तुंद मिजाज उस वक्त अंदर से निकल के बाहर आ जाता है। उस वक्त उसका पता चलता है कि उस आदमी में असल था क्या, उसमें तुंद मिजाजी का इलाज उस आदमी में असल में था क्या। तो उस तुंद मिजाज का इलाज ये है कि आप ख़ुद को ठंडा रखें, अपने मिजाज को ठंडा रखें, मिजाज के हामिल बन जाएं, ठंडे मिजाज के हामिल बन जाएं। हमें उसका वाज़ेह सबूत सिर्फ एक ही ज़ात में मिलता है जो जनाब मसीह है। जनाब मसीह की ज़िंदगी से मिलता है कि आपके मुखालफीन ने आप पर इल्ज़ामात लगाए, आपके बारे में बहुत उल्टा सीधा कहा, कहा कि आपके अंदर बदरूह हैं, आपके अंदर जिन्नात जो हैं वो समाये हुए हैं। लेकिन क्या जनाब मसीह ने उनको इसी तरह जवाब दिया? बिल्कुल नहीं। आपने बड़े तहम्मुल का मुजाहरा किया। आपने कहा कि अगर तुम्हारे इल्ज़ामात सही हैं, बारे में क्या कहते हो? आपने ठंडे मिजाज का मुजाहरा किया। मुखालफीन ने जब आपको कत्ल करने की कोशिश की तो आप खामोशी से साइड पर हो गए। ये नहीं कहा कि अच्छा तुम मुझे इस पहाड़ी से गिराने के चक्कर में हो, मेरे पास तो इतने फरिश्ते हैं कि मैं उन्हें भी भेजता हूँ कि तुमको एक एक करके पकड़ के नीचे फेंक दें। नहीं, तुंद मिजाजी का जवाब आपने तुंद मिजाजी से देना है। लोगों के भड़कने के मुतरादिफ आप अपने आप को जलाने के मुतरादिफ हैं। परवरदिगार आलम उन लोगों को, उन तमाम लोगों को जिनके मिजाज में ये तुंदी पाई जाती है, उन्हें ठंडा करने की तौफीक अता फरमाए। अगर हमारा साबका ऐसे लोगों से पड़ जाए जो तुंद मिजाजी से बात करते हैं, बात बात पर भड़क उठते हैं, तो हमें बर्फ़ की तरह ठंडे होने की तौफीक अता फरमाइए, क्योंकि आग की मौत पानी है, आग की मौत आग नहीं है। परवरदिगार हमें अपने दुश्मनों की आग के आगे पानी बना दीजिए जो इस जहन्नुम को ठंडा करते। हमारी परवरदिगार से यही दरख्वास्त है कि इसी तरह से हम उन लोगों को जिनके मिजाज जहन्नुम के से हैं उन पर पानी बन के गिरें और उन्हें ये तौफीक अता फरमाएं कि हम जहन्नुम को फिरदौस में बदल सकें। आमीन।